हेलो एवरीवन, आज हम लोग प्रोबेबिलिटी का फर्स्ट लेक्चर ले रहे हैं, ठीक है। यानी आज से प्रोबेबिलिटी को स्टार्ट कर रहे हैं। अभी तक आपको पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन टॉपिक था, आप थर्ड सेम में होंगे, ठीक है। थर्ड सेम में आपको क्या क्या पढ़ना है, पीडीई पढ़ना है, प्रोबेबिलिटी पढ़ना है, उसके बाद स्टैटिक्स पढ़ना है, ठीक है। तो जिसमें कि फर्स्ट पोर्शन आपको कंप्लीट कर दिया गया है पीडीई। सेकेंड पोर्शन में आते हैं हम लोग, प्रोबेबिलिटी में आते हैं, ठीक है। और पीडीई में जो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ट्वेंटी सीरीज क्वेश्चन है, वो सब करवाए जाएंगे, वो सब बाद में ऐड कर दिए जाएंगे उसमें। अभी फ़िलहाल के लिए आपको कंप्लीट है, ठीक है। और एग्जाम से पहले उसमें ऐड कर दिए जाएंगे, आपको टेंशन नहीं लेना। और आते हैं आज के लेक्चर स्टार्ट करते हैं, प्रोबेबिलिटी से करते हैं। तो वही चैप्टर आपका क्या है, चल चलने वाला है, प्रोबेबिलिटी चलने वाला है। तो वैसे तो आप प्रोबेबिलिटी पहले भी पढ़े होंगे, लेकिन यहाँ पे थर्ड सेमेस्टर के अकॉर्डिंग आपको सिलेबस कंप्लीट करवाए जाएंगे। तो सबसे पहले बात करें अगर प्रोबेबिलिटी की, तो प्रोबेबिलिटी मीन्स चांसेस होते हैं, ठीक है। चांसेस, प्रोबेबिलिटी मीन्स क्या होता है बाबू, चांसेस होता है, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल, आपको कुछ एग्जांपल देते हैं यहाँ पे। जैसे मान लीजिए कि प्रोबेबिलिटी कुछ स्टेटमेंट दे रहे हैं, ठीक है। स्टेटमेंट क्या है, sun rising, sun rising in east, east. बताइए प्रोबेबिलिटी सन को ईस्ट, ईस्ट में राइजिंग करने का क्या प्रोबेबिलिटी है, क्या चांस है, क्या चांस है, हंड्रेड परसेंट चांस है। वहाँ पे क्या है, हंड्रेड परसेंट, परसेंट चांस है, मतलब उसका प्रोबेबिलिटी कितना हुआ, वन हुआ, ठीक है। ईस्ट में ही तो सूरज उगते हैं, तो उसका प्रोबेबिलिटी कितना है, हंड्रेड परसेंट है। यानी ईस्ट में जो सूरज को उगने का चांस है वो हंड्रेड परसेंट है, मतलब प्रोबेबिलिटी हो गया वन। फिर आते हैं प्रोबेबिलिटी देखते हैं, इसी का जस्ट अपोजिट ले लेते हैं, sun rising, sun rising in west, sun rising in west. तो वेस्ट में यानी पश्चिम में सन को उगने का, सन को राइजिंग करने का क्या प्रोबेबिलिटी है, जीरो परसेंट। कभी भी यूनिवर्सल ट्रूथ क्या है कि ईस्ट में सन राइजिंग करता है और, और वेस्ट में क्या करता है, सनसेट होता है, ठीक है, सूर्यास्त होता है। तो यानी वेस्ट में सन राइजिंग का कितना प्रोबेबिलिटी है, जीरो परसेंट, यानी जीरो, ठीक है। तब यहाँ से एक केस पता चला होगा कि जो हंड्रेड परसेंट, यानी कि देखिए ईस्ट में हंड्रेड परसेंट हुआ यानी वन, और वेस्ट में जीरो परसेंट हुआ यानी जीरो। तो इसका जो प्रोबेबिलिटी का जो आपका प्रोबेबिलिटी का जो रेंज हुआ वो कितना कितना बीच होगा, तो प्रोबेबिलिटी का रेंज है जीरो टू वन के बीच होता है, ठीक है। पहला केस मालूम हुआ, क्लियर है यहाँ तक, क्लियर है। चलिए दूसरा चीज देखते हैं, अभी थ्योरी बाद में पढ़ के पढ़ेंगे, पहले आपको जो, अ, कुछ मतलब समझाना है वो पहले समझा देते हैं। तो यहाँ से पता, पहला केस क्या पता चला कि प्रोबेबिलिटी जो होता है जीरो टू वन के बीच होता है, ठीक है। यानी chances of any statement maximum is one और chances of any statement minimum is zero. Clear है, ठीक है। Chances of any statement maximum one और chances of, uh, any statement minimum one, यानी चांस किसी चीज का भी मैक्सिमम हो सकता है तो मैक्सिमम से मैक्सिमम वन हो सकता है और मिनिमम से मिनिमम जीरो हो सकता है। आइए कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे। आप चाहें तो आप नोट्स भी कर सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है। यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, हम ऐसा ही समझा रहे हैं, तो आप नोट भी कर सकते हैं इस चीज़ को, उसी को थ्योरी में करके लिख दिए जो चीज़ यहाँ पे, अ, समझा रहे हैं। चलिए दूसरा चीज़ लेते हैं, जो प्रोबेबिलिटी का जो रेंज बताया आपको, प्रोबेबिलिटी का जो रेंज बताया वो कितना बताया बाबू, जीरो टू वन बताया। अब इसको हम इस तरह से लिखते हैं, जीरो से लेस देन या ज़्यादा भी हो सकता है, ऐसा थोड़ी जीरो वन ही होता है, जीरो के बीच में जीरो पॉइंट टू भी आ सकता है, थ्री भी आ सकता है, जीरो पॉइंट फाइव भी आ सकता है, ठीक है, वन आ सकता है, जीरो पॉइंट नाइन नाइन आ सकता है। तो प्रोबेबिलिटी वन जीरो से बड़ा और बराबर, यानी प्रोबेबिलिटी जो है वो जीरो से बड़ा और बराबर और वन से छोटा, वन से छोटा ऐसे लिख सकते हैं ना, हाँ वन से छोटा और बराबर ऐसा होता है, ठीक है। तो रेंज को अगर आपको कभी कहीं लिखना है तो इस तरह से लिखेंगे, जीरो, अ, ग्रेटर देन और, अ, इक्वल टू वन, मतलब सॉरी प्रोबेबिलिटी, और लेस देन और इक्वल टू वन, ठीक है। तो ये प्रोबेबिलिटी का रेंज हो गया। चलिए यहाँ पे प्रोबेबिलिटी बताइएगा तो आप एक चीज और देते हैं, probability I win game, game at chess. तो चेस में दो लोग चेस खेलते हैं, दो लोग, तो दो लोग में मुझे जीतने की कितनी प्रोबेबिलिटी है, तो वन बाई टू। दो लोग हैं जिसमें कि प्रोबेबिलिटी कितना हाफ हाफ परसेंट है, या तो मैं जीत सकता हूँ या तो, या तो वो जीत स-, जीत सकते हैं। तो यहाँ पे प्रोबेबिलिटी कितना हो गया, हाफ हो गया, ठीक है। आई होप क्लियरली अंडरस्टैंड, ठीक है। चलिए अब आते हैं यहाँ पे थ्योरी पढ़ते हैं, अब इसका थ्योरी चलते हैं, ठीक है। अभी बेसिक देखिए, बहुत ही बेसिक से उठाए हैं, बहुत ही जीरो लेवल से उठाए हैं। ऐसा तो ये सब चीज़ पढ़ भी चुके होंगे, लेकिन फिर भी उस सबको इग्नोर करते हुए हम लोग जीरो से उठाए हैं, तो आई होप कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। Probability is a concept which numerically measure the degree of uncertainty and therefore for certainty of the occurrence of event. किसी भी इवेंट्स में सर्टेन और अनसर्टेन होने की एक न्यूमेरिकल मेजरमेंट देता है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी जो है किसी भी सर्टेन और अनसर्टेन होने की सब संभावना को क्या करता है, मेजरमेंट करता है। जैसे अभी जस्ट बता रहे थे कि probability of sun rising in the west, ठीक है, जीरो परसेंट होने, सर्टेन अनसर्टेन दोनों की बताएगा, ऐसा नहीं कि सब सर्टेन के बताएगा, दोनों को बताएगा, ठीक है। If an events and can I A can happen in M ways and fails in N ways, all these ways being equally likely to occur, then the probability of the happening of a, a of A is, ठीक है। मतलब जैसे कि मान लीजिए कि कोई एक इवेंट था, ए इवेंट था, can happen in M ways और and fail in N ways, तो इसका जो इक्वली होगा वो क्या होगा, मतलब ऐसा करते हैं <clears throat> एक इवेंट्स है, कोई एक इवेंट था जो हम अभी आपको बताए थे, यहाँ पे लिख देते हैं probability of, probability of I win game, game in at chess, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्रोबेबिलिटी हो रहा है वो फेल होने का चांस कितना है, वन पर वन बाई टू है, और पास होने का भी, जीतने का भी कितना चांस है, वन बाई टू है। तो इसको अगर हम इस तरह से ऐड करते हैं तो कितना हो जाएगा, one by one two by two, यानी वन, ठीक है। तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि नंबर ऑफ फेवरेबल केसेस, जो नंबर ऑफ फेवरेबल केसेस है, फेवरेबल केसेस कहने का मतलब या तो आप जीत सकते हैं या तो आप जीत नहीं सकते हैं। तो उस केस का, उस केस का बटा total number of mutually exclusive and equally likely cases, तो या तो आप जीत सकते हैं और नीचे बटा क्या करेंगे, जो जीत सकते हैं या नहीं जीत सकते, दोनों को ऐड कर देते हैं, ठीक है। That of its failing is defined as N बटा एम प्लस एन, मतलब अगर जीतने का, जीतने का चांस और हारने का चांस दोनों को हम इस तरह से लिख सकते हैं। अगर जीतने का चांस है तो एम बटा एम प्लस एन, ठीक है। जो एम था वो जीतने का चांस था, एन क्या था, हारने का चांस था, तो क्या हो जाएगा एम बटा एम प्लस एन। अगर हारने की चांस को देखें तो, तो उसको भी हम लिख सकते हैं एन बटा एम प्लस एन, यानी if the probability of the happening P है और and the probability of not happening Q से डिनोट करते हैं। अगर होने की संभावना को पी से, नहीं होने की संभावना को क्यू से, ठीक है। तो then P plus Q is equal to, तो जैसा कि अभी बता रहे थे कि दोनों को one by two plus one by two हम इस तरह से कर सकते हैं, होने की संभावना नहीं होने की संभावना दोनों को ऐड कर देते हैं तो उसका वैल्यू कितना आता है, वन आता है। तो P plus Q is equal to M बटा M plus N plus N बटा एम प्लस एन, दोनों को ऐड करेंगे तो वन आएगा। यानी प्रोबेबिलिटी होने की और नहीं होने की संभावना दोनों को अगर ऐड करते हैं तो उसका वैल्यू वन आएगा, ठीक है। डिफिनीशन, अब कुछ डिफिनीशन देख ले, अभी टॉपिक पे नहीं बढ़ेंगे, अभी आपको, अ, जो पीछे जितने भी बेसिक, अ, टॉपिक आप पढ़े होंगे जितने भी बेसिक टॉपिक पढ़े होंगे, अ, आप टेंथ से ही पढ़ते आ रहे होंगे प्रोबेबिलिटी को, नाइन्थ टेंथ से ही पढ़ते आ रहे होंगे, तो वहीं से जीरो लेवल से बेसिक पहले कंप्लीट करवा देते हैं। उसके बाद जो है यहाँ आपके थ्योरम्स पढ़ने हैं वो वो सब थ्योरम्स को बताए जाएंगे। तो चलिए कुछ डिफिनेशन देखते हैं। जैसे डाई क्या है, तो it is a small cube dots are, एक छोटा सा क्यूब होता है, एक छोटा सा क्यूब होता है जिसमें आप लूडो खेलते होंगे, ठीक है। तो लूडो खेलते होंगे तो एक छोटा सा डाइस होता है जिसपे one two three dot four dot five dot six dot इस तरह से, अ, वहाँ पे, अ, रहते हैं, ठीक है। इस तरह से वहाँ पे डिनोट, अ, रहते हैं, इस तरह से रहते हैं, देखिए, ठीक है। अगर छः वो सरफेस, एक क्यूब में कितने सरफेस होते हैं, सिक्स सरफेस होते हैं। छः वो सरफेस पे पहला सरफेस पे वन डॉट होता है, दूसरा सरफेस पे टू डॉट होता है, तीसरा सरफेस पे थ्री डॉट होता है, उसी तरह से छठा जो सरफेस है उस पे सिक्स डॉट होता है, ठीक है। तो इसमें अगर हम प्रोबेबिलिटी की बात करें, मान लीजिए एक बार हम, अ, डाई को चलते हैं, ठीक है, एक बार डाई को हम फेंकते हैं तो वहाँ पे मान लीजिए पाँच आने की प्रोबेबिलिटी कितना है, पाँच आने की प्रोबेबिलिटी कितना है, तो पाँच बटा कितना हो जाएगा सिक्स, यानी छः सरफेस है, छः सरफेस है, अ, सॉरी पाँच आने की संभावना कितना है, तो एक ही बार आ सकता है ना, तो one by six, one by six, यानी छः वो सरफेस में पाँच आने की कितना संभावना है, एक ही संभावना है, एक ही पार्ट है कि एक ही बार वो, मतलब एक बार फेंके तो एकदम एक ही परसेंट चांस है कि वो आ सकता है, ठीक है, इस तरह से। चलिए और देखेंगे, अभी क्वेश्चन करेंगे तो cards, a pack of card consist of four suits spades, hearts, diamonds and clubs. Each suit consist of thirteen card. प्रत्येक जो होता है तेरह तेरह कार्ड का होता है, ठीक है। और नाइन तक इसका nine card are numbered two three four, इस तरह टेन तक नंबर रहते हैं। एक इक्का रहता है, एक किंग रहता है, एक क्यून रहता है और एक जैक रहता है, जिसे हम लोग नेव के नाम से भी जानते हैं। कलर और spades and clubs is black and that hearts and diamond is red. यहाँ पे, अ, जो कलर होते हैं सभी पत्ते के चार कलर होते हैं, मतलब टू ब्लैक और टू रेड, ठीक है, टू ब्लैक और टू रेड होते हैं, ठीक है। सभी जैसे, अ, एक बा-, बावन कार्ड होते हैं, एक, एक का, मतलब एक बॉक्स में बावन कार्ड होते हैं, जिसमें छब्बीस आपको जो होते हैं रेड होते हैं और छब्बीस क्या होते हैं ब्लैक होते हैं, ठीक है। छब्बीस रेड छब्बीस ब्लैक होते हैं, यानी हर एक जो पत्ता है उसका चार कलर होता है, दो रेड दो ब्लैक, ठीक है। A king queen and jack are known as face card, और किंग क्यून जैक को हम लोग फेस कार्ड के नाम से जानते हैं। तो ये सब जब क्वेश्चन बनाएंगे तो आपको बहुत ही क्लियर होगा। Random experiment, an experiment whose exact outcome can't, can't be predicted.
रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या है, जैसे आप टॉस करें, एक कॉइन को करें, तो इसमें क्या है कि जो मतलब आप अनुमान नहीं कर सकते, मतलब आप एग्जैक्ट अनुमान नहीं कर सकते। हाँ, अनुमान कर सकते हैं क्या कि हेड आएगा, मतलब एक टॉस, टॉस एक कॉइन को टॉस करते हैं तो उसमें आप क्या कर सकते हैं कि या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, लेकिन आप कंफर्म नहीं कर सकते कि हेड आए या टेल आए। हम ऐसा नहीं कर सकते कि उछलाने के पहले जो कॉइन है उसको टॉस करवाने के पहले हम ऐसा नहीं बता सकते कि हेड ही आएगा, ठीक है। ऐसा हम लोग exact outcome can't, can't be predicted, ठीक है। हम लोग कभी भी एग्जैक्ट अनुमान नहीं कर सकते, वो दोनों में कोई भी आ सकता है। हाँ, ऐसा लगा सकते हैं कि मतलब हेड आने की क्या यहाँ पे प्रोबेबिलिटी है, तो हेड एक है और कितना आउटकम्स है यहाँ पे दो है, तो वन बाई टू। तो इस तरह से हम लोग प्रोबेबिलिटी को फाइंड आउट करते हैं। Collective exhaustive events, uh, it uh, union of given events is sample space, then whose events are known as exhaustive events. A union B sample space, sample space पहले क्या होता है तो इसको बाद में लिखे थे, तो पहले बता देते सैंपल स्पेस क्या है। All possible outcome, sample space क्या है तो ऑल पॉसिबल आउटकम्स को हम लोग क्या बोलते हैं, सैंपल स्पेस कहते हैं। जैसे हम लोग एक कॉइन को अगर हम थ्रो करें तो उसमें क्या क्या आ सकता है, कितने आउटकम्स आ सकते हैं, तो हेड और टेल आ सकते हैं, ठीक है, दो आउटकम्स ही आ सकते हैं यहाँ पे। तो ऑल पॉसिबल आउटकम को हम लोग क्या कहते हैं, सैंपल स्पेस कहते हैं। जैसे हम डाइस को अगर हम थ्रो करवाते हैं तो वहाँ पे क्या क्या आ सकता है, one two three four five six, इतना से ज़्यादा नहीं आ सकता, इतना से कम नहीं आ सकता, ठीक है। या तो वन आए, या तो टू आए, या तो थ्री आए, या तो फोर आए, या फाइव या सिक्स, इसी में से कोई वैल्यू आएगा तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, सैंपल स्पेस कहते हैं। ऑल पॉसिबल आउटकम को हम लोग क्या कहते हैं, सैंपल स्पेस कहते हैं, ठीक है। अब आते हैं ऊपर वाला देखते हैं। तो यहाँ पे ए यूनियन बी है, यानी sample space A and B, A comma B is exhaustive events. जैसे सैंपल स्पेस मान लीजिए कि कुछ एग्जांपल लेके बता रहे हैं, one two three four five six है सैंपल स्पेस में, ठीक है। तो ई वन को पहला इवेंट्स जो है वन टू थ्री है, दूसरा इवेंट्स फोर फाइव सिक्स है, तीसरा इवेंट फोर सिक्स है। तो आपको हम यूनियन करते हैं, किसको यूनियन करने पे सैंपल स्पेस आएगा। इसमें देखिए तीन इवेंट्स है ना, E one E two E three, ये तीनों में किसको यूनियन करने पे सैंपल स्पेस हमें मिलेंगे। तो ई वन ई टू को पहले करते हैं, ए यूनियन बी। तो ए यूनियन बी मतलब एक दो तीन यहाँ पे है, इसमें चार पाँच छः है, तो यानी one two three four five six हो गया, यानी सैंपल स्पेस है, ठीक है। यानी सैंपल स्पेस कौन है, ए यूनियन बी है। लेकिन अब दूसरा देखते हैं, A E one union E three, मतलब इवेंट्स वन और इवेंट्स थ्री को देखते हैं। तो इवेंट्स वन में क्या है, वन टू थ्री है, फोर और फाइव गायब है, यानी वन टू थ्री फोर सिक्स है। तो ये सैंपल स्पेस के इक्वल नहीं है, सैंपल स्पेस के इक्वल नहीं है, ठीक है।
तो पहले तो आपको सैंपल स्पेस मालूम होनी चाहिए था, तो ऑल पॉसिबल आउटकम को हम लोग क्या कहते हैं, सैंपल स्पेस कहते हैं। अब चलते हैं म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स, ठीक है। Occurrence of one rejected another, यहाँ पे E, E, E one intersection E two है, मतलब एक दूसरे को जो, अ, रिजेक्ट करे, occurrence of one reject another, ठीक है। सैंपल स्पेस है, यहाँ पे, अ, हेड है और टेल है, मतलब एक कॉइन को थ्रो करवाए हैं तो यहाँ पे सैंपल जो है एच और हेड और टेल है। तो when the occurrence of one of them exclude the occurrence of the other, one tossing of a coin either we can, uh, we get head और टेल बट नॉट बोथ, मतलब एक दूसरे, जैसे हम अभी इसी चीज़ को बता रहे थे कि अगर हम एक कॉइन को, अ, टॉस करवाते हैं तो या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, दोनों आने की चांस कभी है, कभी नहीं है, ठीक है, कभी नहीं आएगा, दोनों एक साथ कभी नहीं आ सकता, या तो हेड आए या तो टेल आए। तो ये है कि occurrence of one reject another, sample space कोई भी मान लीजिए कि हेड और टेल है तो उसमें क्या है, when the occurrence of the one of them exclude the occurrence of the other, ठीक है। या तो हम कॉइन को अगर टॉस करवाते हैं तो या तो हमको हेड प्राप्त होगा या टेल होगा। Equally likely events, those events whose chance of the occurring is same, मतलब जिसमें चा-, चांस सेम है। जैसे मान लीजिए कि हेड है और टेल है, अगर हम बात करें कि एक बार टॉस करवा रहे हैं तो हेड आने की जितना चांस है उतना ही टेल आने का चांस है, मतलब फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है। या तो हम किसी, ए, कॉइन को टॉस करवाएँ तो उसमें हेड आए फिफ्टी परसेंट चांस, टेल आए फिफ्टी परसेंट चांस, ठीक है। तो equally likely events, those events whose chances of occurring is same, clear, clear हुआ यहाँ पर। Those events whose chances of occurring is same, अ, एक कॉइन लेते हैं, फेयर कॉइन लेते हैं जिसमें हेड और टेल है, तो हेड को चांस फिफ्टी परसेंट है, टेल का चांस फिफ्टी परसेंट है। फेयर डाइस लेते हैं one two three four five six six, यहाँ पे चांसेस की बात करें, यहाँ भी इक्वली चांसेस है। अगर हम बात करें टू आने की चांसेस तो वन बटा सिक्स, ठीक है। टू कितना बार आ सकता है, एक बार अगर करें तो एक बार आ सकता है वन बाई सिक्स, ठीक है। फाइव की अगर बात करें तो फाइव भी आ सकता है तो वन बाई सिक्स, ठीक है। सिक्स आ सकता है वन बाई सिक्स, तो यहाँ पे भी इक्वली चांसेस है, इक्वली चांसेस है, ठीक है। Find the probability, uh, throwing, uh, uh, nine with two dice. हम अगर टू डाइस को कर रहे हैं तो नाइन आने की संभावना दो डाइस मिलाकर, जैसे मान लीजिए कि एक डाइस पे चार आ जाए, एक डाइस पे चार आ जाए, दूसरा डाइस पे क्या आ जाए, पाँच आ जाए, दोनों मिला के कितना हो गया, नाइन हो गया। या ऐसा भी आ सकता है एक पे तीन आ जाए, एक पे तीन आ जाए और दूसरा पे छः आ जाए, दूसरा पे छः आ जाए, तो छः तीन नाइन। तो इस find probability of throwing nine with the two dice, two dice को मिलाकर नाइन लाना है। तो टोटल नंबर पहले तो कितना पॉसिबल कितना हो सकता है, पॉसिबल कितना है, तो possible total number of possible ways of the throwing two two dice six, six six जा thirty six. Total number of possible ways of the throwing a two dice six into six thirty six. जितने भी पॉसिबल चांसेस है वो कितने हैं, थर्टी सिक्स है। अगर टू डाइस को हम एक साथ थ्रो करवाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे number of ways getting nine that is three plus six, एक डाइस पे थ्री आए दूसरे पे सिक्स आए, या एक पे फोर आए दूसरे पे फाइव आए, एक पर फाइव आए दूसरे पे फोर आए, एक पर सिक्स आए तो दूसरे पर थ्री आए। इतना से ज़्यादा चांस हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो टोटल चांस कितना है, टोटल नंबर ऑफ वेज कितना है, फोर, ठीक है, फोर। द रिक्वायर्ड प्रोबेबिलिटी तो फोर बाई थर्टी सिक्स, यानी ऐसा ही आ सकता है ना बाबू कि यहाँ पे या तो थ्री और सिक्स वाला आ जाए, एक थ्री सिक्स वाला आ जाए, या फोर फाइव वाला आ जाए, या फाइव फोर आ जाए, या सिक्स और थ्री आ जाए, ठीक है। थ्री सिक्स आएगा नाइन, फोर फाइव आएगा नाइन, फाइव फोर आएगा नाइन, सिक्स थ्री आए नाइन, ठीक है। तो चार केसेस से राइज होते हैं। और टोटल ऑड्स कम कितना है, टोटल पॉसिबल वेज कितना है, थर्टी सिक्स। आपको आने की चांस कितना है, ठीक है, गेटिंग आपको प्राप्त करने की चांस कितना है, तो फोर ही है, ठीक है। तो फोर बटा थर्टी सिक्स यानी वन अपॉन सिक्स, इसका प्रोबेबिलिटी कितना हुआ, वन अपॉन सिक्स हुआ, ठीक है। From a pack of, uh, twenty, uh, fifty two cards one is drawn at random, find the probability of a getting a king. King प्राप्त होने की कितना चांसेस है, तो एक king can be chosen in four ways but a card can be drawn in fifty two ways, ठीक है। बावन कार्ड है जिसमें हमको किंग प्राप्त, किंग क्या कितना है, फोर है, ठीक है। तो the the required probability four by fifty two यानी वन बाई थर्टीन, ठीक है। जिसका भी निकालना हो वो कितना आ सकता है और उतना बटा टोटल कर देना, सीधा सीधी प्रोबेबिलिटी का मतलब है, ठीक है। जितना मतलब आपका जितना चांस प्राप्त होने की चांस है, ठीक है, कितना आपको आ सकता है बटा टोटल, हम लोग उसी को प्रोबेबिलिटी कहते हैं, सीधा सीधा मतलब है, ठीक है। तो एक्सरसाइज है, कुछ एक्सरसाइज है, आप इसको करके आएंगे, ठीक है। फिर एक्सरसाइज कल इसका मतलब सॉल्यूशन करवा देंगे। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल एगो बता देते हैं, in a class of twelve student, बारह स्टूडेंट थे जिसमें पांच बॉयज हैं और बाकी गर्ल हैं, तो बारह है तो यानी सात गर्ल होगा, सात गर्ल है। Find the probability that a student selected will be a girl, तो गर्ल यानी गर्ल होने की प्रोबेबिलिटी बताएं, तो कितने गर्ल हैं, सात, सात में कोई भी एक गर्ल आ सकती है, बटा कितना है टोटल, तो बारह स्टूडेंट है, तो सात बटा बारह, यही सिंपल सा प्रोबेबिलिटी होता है, ठीक है। बाकी थ्योरम में हम लोग देखेंगे एडवांस क्वेश्चन, अभी फिलहाल बेसिक बेसिक क्वेश्चन देख रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है, कि टोटल ट्वेल्व स्टूडेंट थे जिसमें फाइव बॉयज थे और रेस्ट आर गर्ल, तो rest are girl means seven girls, तो सेवन गर्ल्स, तो गर्ल का प्रोबेबिलिटी, तो गर्ल आने की चांसेस कितना है सेवन बटा टोटल कितना है ट्वेल्व, यही हो गया। A bag contain seven red and आठ ब्लैक बॉल्स है, तो find the probability of drawing a red ball. Red ball कितना है सेवन, टोटल कितना है सात आठ पंद्रह, ठीक है, आठ सात पंद्रह, सात बटा पंद्रह, यही आंसर हो जाएगा इस तरह से। तो आप बना के देखिएगा, ठीक है, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, चार ही क्वेश्चन है, तो बना के देखिएगा। फिर हम लोग कल इस पे एडिशन लॉ ऑफ प्रोबेबिलिटी पे चलेंगे, ठीक है। तो थैंक यू सो मच यहाँ तक बने रहने के लिए, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में, ठीक है। तब तक इस चैप्टर को जो आज का लेक्चर है उसको आप क्लियरली रिवीजन कर लेंगे, ठीक है। वैसे कुछ है नहीं, बेसिक बेसिक चीज़ था, लेकिन फिर भी एक बार आप पढ़ लेंगे अच्छे से। अगर प्रोबेबिलिटी के आगे की थ्योरम को आप आसानी से समझना चाहते हैं तो इसे अच्छी तरीके से इसको क्या कर लेंगे आप समझ लेंगे, ठीक है। ठीक है, मिलते हैं हम लोग कल।